हुआ है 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 मैं अमेजिंग लड़नर्स स्वाज में आपके साथ डिस्कॉस करने वाली हूं एक ग्रेड स्कल्प्टर आर्टिस्ट भारतिय मुर्तिकार ठीक है अगर आपने प्रिवेस्ट वीडियो मिस्स किया है तो देख लीजेगा बहुत जादे से एक बार इस बना रखा है भारतिय चित्रकार और मुर्तिकार दीथ है तो आज मैसके किसमें काम करते थे कहां से एचुकेशन लिया थे इनके टीचर कौन थे इनकी फेमस मूर्थियों के बारे में और कहां इनका बॉर्ण प्लेस रहा था वेरी मेंडेटरी कि पता हो रहा है कौन से आटिक्ष का जन्म कहां हुआ है पीवी जानकी रमन, मदन भतनागर, हिमर शाह, रागो कनहरिया, नागजी पतेल, बालबीर सिंग कट, उसके बाद है मिर्डाली नी मुखर जी, अर्जुन प्रजापती, लतिका कट, विमन भिहारी दास, अनिता दूबे, और पृत पास सिंगलाडी, आज का वीडियो आपके लिए बहुत यूसफुल होगा, आफ्टर दीज क्लास, फीटवेक देना बिल्कुल ही भूलेगा, ओके आज मैं आपके साथ डिसकॉस करने वाली हूँ, पीवी जानकी रमन के बारे में, इवन अगर आपने फर्स्ट और सेकेंड वीडियो मिस किया हैं, तो देख लिजेगा, जिसे आप इसली कम्यूनिकेट कर पाएंगे, पर्टिकुलर में डेट आप बर्थ के अकॉर्डिंग याप पे मुर्थिकार को सलेक्शन की हूँ, चली तो फिर श्टार्ट करते हैं, पीवी जानकी रमन के बारे में, इनका जन्म हुआ था 1930, ये वाला पाइंट इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना है, कब जन्म हुआ था 1930 में, कहां पर इनका जन्म हुआ था तो इनका जन्म हुआ था चेन नई में, चेन नई में जन से थी तो रिफ्रिजर टेक्निक उभादार प्रक्रिया सिमेंट में जानकी रामने कुछ प्रभावशाली सबी पोर्टेट्स ने भी बनाय थे बिल्ली मूर्ति शिल्प बनाये लेकिन वास्तुविक काम धातु की चादर पहिना ने जादा साधा किये इनकी मूर्तियां गरू पूछा गया है गनेश कितनी बार कि किस मटेरियल ने बनाया गया तो आउकसाइड तामबा पीवी जानकिराम फेमस क्यों है किस टेकनीक के लिए रिफुजर टेकनीक के लिए युद्धकी देवी भक्तों के साथ योध्धा कालिया मर्दन और डी योटी इनकी डी योटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है इन सारी जितनी भी मुर्टियां है इनके शौर्ट्स भी मैं बना रखी हूं देख ले करें एक एक मिनट के शौर्ट्स होते हैं नेक्स्ट है मदन भटनागर मदन भटनागर का जश्ट पीवी जानकी राम की एक साल बाद जन्म होता है 1931 में ग कोथल गुजरात में वर्तमान में यह जैपूर में रह रहे होते हैं इन्होंने एजुकेशन बड़ोदा से लिए किस माटेरियल में काम करते थे तो माटेरियल यहां पर मिंशन डेट टेराकोटा बॉतलें टूटी जाली फटा कपड़ा यह ग्रूप 1819 से बिलॉंग करते ह जिसके फाउंडर कहे जाते हैं जे स्वामी नाथन अब आप कॉमेंट शेक्षम में बताएंगे कि इसका उध्धातन किस ने किया था गुरूप 1819 का ठीक है मैं आपके कॉमेंट्स का वेट करूंगी नेक्स्ट मुर्तियां होमेश्टू राजस्थान होमेश्टू राजस् 1936 में 1936 में जन्म होता है बड़ोदा शांको चौधरी से एजुकेशन लेते हैं एक्जाम में कोशन्स पुट अप किया गया है कि इन्होंने एजुकेशन किसे लिया तो शांको चौधरी से बड़ोदा में माध्यम काश्ट, काश्ट, वुड, टेराकोटा और मटके के टु के वेया है साथ के साथ अमरावती सिल्फ के साथ ही रागो कानेरिया, भारतिये गायों, साडो बच्छुट के बहुत सुन्दर सुन्दर मुध्या भी बनाते थे तो बिसकलि क्यूझ फेमस रहते है, मूर्तियां किस में बनाते थे जाते से जाता बुल्जी की बनाते थे इتي होने बुल्जी की कंश्डे ब्राउंज में बनाया थे और धन्राज भगत ने क्श्ड में बनाया थे ये प्राचीbels शिल्प भारती, शिल्पोव, कुशान काली मुर्तियों से भी प्रभावित रहते इनकी मुर्तियां देखिए, इनकी सारी मुर्तियां इंपोर्टेंट है पहला है सुन्दर साण, दूसरा है कलूल मारता हुआ बच्छडा ये भी इंपोर्टेंट है लाल कलन से भी important है राजसी मुर्गा विस्फोर्ट एंड बुल बुल इनकी कांश्य में बनाई गई थी ब्राउंज में रागो कनहेरिया ने कांश्य में बुल मुर्ती बनाए तथा धनराज भगत ने कांश्ट में बुल बनाया थे नेक्ष्ट है कन्ही कुन्ही रमन कन्ही कुन्ही रमन जिनका जन्म 1937 में होता है केरल में ये एजुकेशन्स लेते हैं मदराज से इन्होंने केरला के मंदीरों से प्रभाविट डिजाइनरों में भी काम किया था केरल के एक मंदीर में काम किया कन्ही कुनी रमन का मुरक्ता परिमल मुकॉला परिमल यह काफी पर एक्जाम में पूछा गया कोश्चन है मदर एंड फर्टिलिटी यक्षी तीनों का पिक्चर देख लिएगा जो भी बच्चे यूजिसी ने डिसमबर वाली प्रप्रेशन कर रहे हैं तो मैं अपने शॉर्ट नोट्स शेयर कर दी हैं मैं भी क्या करती थी नोट्स को बनाने के बाद गूगल पर सर्च करकर के इनकी सारी मुर्तियों के पिक्चर भी देखती थी और अगर आप सर्च नहीं भी कर पाएंगे तो मैं एक मिनट का शॉर्ट शेयर करती हूं उन शॉर्ट को आप देख लिया करें शॉर्ट में प्रॉपरली मुर्तिकार के एक-एक मुर्ति के सारी मुर्तियों मुर्तिकार की मुर्तियों होती हैं कलाकार के चित्रों होते हैं नागजी पटेल जिनका जन्माhews 1937 स्वि में हुआ था गुज्राद में वर्तमान में बड़ोदा में रह रहे हैं सिक्षा बड़ोदा से लेते हैं इनके गुरू थे इस्थापती गडपती गुरू का क्या नाम था? इस्थापती गडपती माध्यम संगमर्मर में काम किये माबल्स में ये रहसे और एंडिक किस्म के रुपाकारों के लिए जाने जाते हैं नागजी पटेल अपनी मुर्तियों में शीश्यम की लकडी का यूज करते थे ठीक है शीश्यम की लकडी कोशली आती है उसी का यूज करते थे संगमर्मर के बड़े सन्वेदंशील इस्तेमाल इनकी कला में देखने को मिल जाता है इनकी मूर्तियां हैं पिंक बश्ट जिसको गुलाबी धर बोलते हैं बनियान गेटवेड ट्री चिडियां जानवर एनिमस ब्लैक पत्थर काला पत्थर में इन्हों ने बनाये थे नेक्स्ट है कीडे मकॉडे बीज सर्प अंगिठी जितनी भी मुर्तियां आपको मैं यहां पर शो कर रही हूं यह सारे स्कल्प्चुर्स बहुत ज़्यादे इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बड़ा यूनिट आपके साथ शेयर ने की हूं लिमिटेड शांतिनी केतन राम किंकर वैस से ली और टीचर यह बी एच्चु में रहते हैं यूस फॉर्म में स्कल्प्चुर्स बनाने के लिए फेमस थे माध्यां पत्थर के बड़े आकार में मुझी शिल्प के लिए बहुत ज़्यादा पॉपुलर है बालवीर सिंग कट पत्थर से बड़े आकार की मुझी बहुत ज़्यादा फेमस रहते हैं इन्होंने गुलावी चुना पत्थर बैजदान पत्थर काला संगमरमर और और औरीसा वाले इस्टोर्स का भी यूज किये हैं इनके सारे मुझी यह जितने भी स्क्रिन पर मैंने सलक किया है देखिए नेक्ष मुर्तिकार है म्रडालिनी मुखर जी तो म्रडालिनी मुखर जी के नेम से आपको मेक्रोमर टेकनीक मेक्शियोर की रिकॉल हो जाता होगा और यह मतलब किसकी बेटी थी विनोद भिहारी मुखर जी की लीला मुखर जी इनकी मदर है मिरडालनी मुखर जी 1949 में इनका जन्म होता है मुंबई में विनोद पिहारी मुखर जी की बेटी मतलब वहाँ इनके फादर है विनोद पिहारी मुखर जी इनकी मदर है लीला मुखर जी इन्होंने एजुकेशन ले थे बड़ोदा से माध्यम, जूट, संकी रसी, मैक्रोमर टेकनीक में धातू के छले वगरा में काम करती थी केजी सुब्रमन्यम से इन्होंने मूरल डिजाइन का डिप्लोमा प्राप्त किया है केजी सुब्रमन्यम, इनके टीचर कौन थे तो इनके टीचर थे विनोद बिहारी मुखर जी और केजी सुब्रमन्यम की इस्टूडेंट कौन थी तो वो है मिरडालीनी मुखर जी मिरडालिनी मखर जी का इस्क्रीन पे जितना भी मुर्ति आपको दिख रहा है यह सारा इंपॉर्टेंट है पुष्प बसंती वंश्री वाहन गुमेन और पिकॉग एक्जाम में पूछे गया भी कुशन से इन में से वंश्री पुष्प और बसंती कई बार पूछा गया है नेक्स्ट है अंकीत पटेल विसकली क्यूं पॉपुलर रहे थे इंडिया में इनको कैनेटिक आर्टिस्ट कहा जाता है वैसे अगर आल ओबर देखा जाए तो कैनेटिक आर्ट की शुरुवात किस ने किती सर अलेक्ज कारडन ने खोज किये थे उसके बाद दूसरे कौन से फेमस है नाम का वो यूरोप में फेमस है और अगर इंडिया में बात कर लिया जाए तो दो लोगों का आप नाम जरूर से याद रखिये का शांकोच आधरी एंड अंकीत पटेल अभी लाश्ट आपकी यूपी पीजी और फेमस रहते चलाइमान कैनेटिक आर्टिस्ट कहे जाते हैं नेक्स्ट भारत में कैनेटिक आर्टिस्ट अंकीत पटेल वे शांकोच ओधरी यूरोप में नाम गाबो अलेक्जेंडर काल रहे हैं यह मैंने इसलिए इंपोर्टेंट करके मेंशन कर दिया जिससे आपको ए इन्होंने बनीठनी ट्रांसपेरनसी में इसकल्प्चर बनाया थे मूर्ति आवैसे अकेडमिक शैली को इन्होंने फॉलो किया क्योंकि बनीठनी जो मूर्ती है किसंगर स्कूल में राजा सावन सिंग के टाइम डियूरेशन में बनाया गया था आर्टिष निहाल चंडर्त सब्सक्राइब के बारे में अगर डिसकस किया जाए तो आपको यह बात पता है कि एलोंगेटेड नोस थी एलोंगेटेड फेस थी आंके जो धी खंजनाकार थी और ट्रांसपेरेंट उपट्टा ओड़ी हुई है बनी थनी उनके साथ सथ आपको और कौन-कौन सा ध्यान रख इसने पूछ लिया जाता है कि बनी थनी जो एक्शुल में बनाई कब गई है सत्रह सो पचास से साथ तक में आर्टिष्ट है निहाल चैनल प्रेजबीट है राश्ट्य जंगरहाले नई दिल्ली में अब बनी थनी को डॉक्टिकट बीस पैसे के डॉक्टिकट में भी पब् पमौरजुन प्रजा पति ने इसी बनी थनी को एकेडमिक शैली को फॉलो करके कॉपी किया था इस कल्चर के फॉर्म में 1956 में इनका जन्म होता है जैपूर में संग्मरमें में काम कर रहे होते हैं तो जैपूर से ही बिलॉंग करते हैं वहां इनका जन्म होता है तो अपकॉर्स कहा जाता है न कि वहां का रिवलिशन तो इन पर पढ़ना जाहिर सी बाती पढ़ेगा ही तो इसलिए वो influenced रहे होंगे और 2010 में इनको पजमिश्री अवार्ड से भी awarded किया गया था इनकी मूर्ती है बनी ठनी ट्रांसपेरेंट डुपट्टा ओडे वे दिखाया गया है सोचे इन्होंने sculpture मूर्ती में भी transparency शो कर दी वैसे तो paintings में बनाना मुश्किल नहीं है लेकिन मूर्तियों में बनाना बहुत है बनी ठनी जो है वो paintings निहाल चंडर के द्वारा बनाई गई थी किसंगर स्कूल में और मूर्ती जो है आरजून प्रजापती comment section में बताईएगा कि बनी ठनी print making में printing किसने बना है print making बनी ठनी print में किसने रेडी किये तो मैं आपको option भी दे देती हूँ four options दे दे रही हूँ जैज हरोटिया मोतिलाल जरोटिया कृपा सिंग से खावत ये फिज्योती भड तो comment section में आप जरूर बताईएगा कि बनी ठनी print making किसने किये थे क्योंकि मूर्तिया अर्जुन प्रजापती ने बनाई बनी ठनी मूर्ति अर्जुन प्रजापती बनी ठनी जो पेंटिंग्स बनाई गई वो निहाल चंडर किसनगर स्कूल का बनी ठनी print making का आप comment section ने बताईएगा जिससे मैं clarify होगी कि आपको पता है और जिनको नहीं भी पता होगा वो बता दिएगा comment section में particular one student का मैं reply जरूर करूँगी one by one करके अशोग गौड ये फिर मैं comment करके pin up कर दूँगे आप लोगों हाँ पे देख लीजेगा अशोग गौड जिनका जन्म 1965 में हुआ था गया बिहार में और इन्होंने एजुकेशन जैपूर बड़ोदा से लिए इनकी मूर्तियां है योगा अगेंज्ड सन आश्चर जिनक चेहरा वंडर्ड फेस फूल तथा परिंदा योगा व्यायाम से संबंदित मूर्ति जिन्होंने योगा व्यायाम से संबंदित मूर्तियां बनाई तो उनका नेम था अशोग गौड नेक्स्ट प्रित पालसिंग लाटी इनका जन्म होता है 1925 में सिलॉंग फाइबर ग्लास में ये काम कर रहे होते हैं नेक्स्ट वीमन भिहारी दास वीमन भिहारी दास का किन्ता मडिकर के श्टुडेंट हैं इनके गुरु थे चिंता मडिकर ये कॉलकता आर्ट कॉलेज के प्रिंसिपल भी रह चुके हैं इनकी देवी और मिथुन शेंगला की मुर्ति शिल्प बहुत ज़्यादा ने हिन्हों ने पॉर्ट्रेट्स बनाइते जिनको शबी कहा ज अनिता दूबे का जन्म 1958 में हुआ था लखनों में और यह बढ़ादा में इन्होंने सिक्षा लिया मुर्तिकार फोटोग्राफर दोनों कही जाएंगी लतिका कट अभी इन से पहले इनके हस्बेंट बालबीर सिंग कट के बारे में मैं डिसकस की लतिका कट जिनका जन्म हुआ था गाजयाबाद में 1948 में उत्तर प्रदेश बीचू से एजुकेशन ली और बालबीर सिंग कट वहाँ पे बीचू में टीचर थे इनके हस्बेंट बालबीर सिंग कट यह पत्थर के बड़े-बड़े हीूस फॉर्म में स्कल्प्टूर्स बना रहा था इनकी जादा से जादा जब मुर्तियां यह सन्वेदंशील अनुभूतियों के लिए पहचानी जाती है इन्होंने पत्थर उत्केड और मेटल कास्टिंग में भी काम किया इनकी मुर्तियां है जराम पटेल पान खाते हुए खेत मकर संक्रांती और दसा समेंट घा कोई कैप्चर की बनारस में हैं बाकी इनका तीनों इंपोर्टेंट है नेक्ष्ट है जराम पटेल जराम पटेल के बारे में नेक्ष्ट क्लास में डिसकस करोंगी में कि आपको सारे पॉइंट्स अच्छे से क्लेर समझ आ गया होंगे जादा बड़े-बड़े मुर्तिकार नहीं है मुर्तिकार के 5-8 लाइन इनको आप याद करिए अपने शॉर्ट नोट्स बनाए और वैसे ग्रूप में तो आपको पीडियोप मैंने शेयर कर दिया है आप लोगों को मिल गया होगा तो चाहे तो अगर नोट्स का टाइम नहीं है तो इनको प्रिंट निकाल करके अच्छे से रिविजन कीजिए ओके थैंकिए सो मच आपर क्लास फीडबंग जरूर दीजेगा अगें वरी वरी थैंकिए सो मच और आप वेश्विसन स्वाव एक्जाम